Ankur Joshi signing in. तो गाइस देखिए, आज हम देखेंगे हमारे Termux का इंट्रोडक्शन। तो गाइस अब जिनको नहीं पता Termux क्या है, Termux बेसिकली एक एप्लीकेशन है, Android एप्लीकेशन है, जो कि एक टर्मिनल का काम करती है, मतलब टर्मिनल एमुलेटर है ये एक। अब इस पे हम हैकिंग कैसे परफॉर्म कर सकते हैं, ethical hacking परफॉर्म करना जानेंगे कि हम Android का यूज़ करके कैसे ethical hacking परफॉर्म कर सकते हैं। तो इस पूरी सीरीज में हम यही देखेंगे कि हम Termux का यूज़ करके हम कैसे हमारे ethical hacking और Penetration Testing परफॉर्म कर सकते हैं एक Android डिवाइस में। तो उस तक पहुंचने के लिए पहले हम थोड़ा ओवरव्यू ले लेते हैं, इंट्रोडक्शन ले लेते हैं कि ये Termux क्या है, Android क्या है, ताकि हम आगे की वीडियोस में हम जान सकें कि हम वर्क कर किसके साथ रहे हैं। तो इस वीडियो में हम जानेंगे सबसे पहले what is Android, Android क्या है, उसकी हिस्ट्री जानेंगे, उसके कूल फीचर्स जो है वो हम देखेंगे कि इसके क्या-क्या कूल फीचर्स हैं Android के, उसका Android का आर्किटेक्चर हम समझेंगे, क्योंकि वो आर्किटेक्चर समझना ज़रूरी है ताकि हम जब Penetration Testing परफॉर्म करें, हमारे अब जैसे हम हमारा पीसी है उसका हमारा कॉन्फ़िगरेशन पता है, हमारा फाइल सिस्टम मालूम है, बट Android के बारे में हमें नहीं पता, तो हमें Android का भी आर्किटेक्चर के बारे में देखना होगा। फिर हम देखेंगे इसकी वीकनेस और सिक्योरिटी जो है, Android के अंदर वीकनेसेस क्या-क्या होती है और सिक्योरिटी क्या होती है। अब बेसिकली यहाँ हम Android Penetration Testing नहीं कर रहे हैं, हम Android से Penetration Testing कर रहे हैं। तो इसमें हम जिनके पास लैपटॉप नहीं है तो उनके लिए ये बेस्ट रहेगा सीखने के लिए कि वो Android का यूज़ करके कैसे थोड़े बहुत ethical hacking टास्क परफॉर्म कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले what is Android. अब देखिए Android क्या है, एक लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है। आप जानते ही हैं Penetration Testing या ethical hacking परफॉर्म करने के लिए लिनक्स बेस्ड जो ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं वो बेस्ट रहते हैं, क्योंकि लिनक्स जो है हमें काफ़ी ओपन सोर्स प्रोजेक्ट्स और ओपन सोर्स पैकेजेस प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि ये गूगल ने डेवलप किया। अब Android was developed by Google, Google ने ही Android को डेवलप किया था। बेसिकली ये डेवलप करने का रीज़न था कि जब 2007 में जब एप्पल लॉन्च हुआ था तो एप्पल पेड था, गूगल चाहता था कि कुछ फ्री सोर्स यूज हो, तब गूगल को आइडिया आया कि हम लिनक्स बेस्ड जो है ऑपरेटिंग सिस्टम में क्रिएट करते हैं Android जो है मोबाइल डिवाइसेस के लिए। जब आईओएस लॉन्च हुआ था तो अब आईओएस है एप्पल कंपनी का ऑपरेटिंग सिस्टम जो कि पेड है। अब उसमें काफ़ी सारे, अब काफ़ी अच्छा था, बट गूगल चाहता था कि वो इतना ही सिक्योरिटी और मोर फीचर्स के साथ यूज़र्स को, अपने जो यूज़र्स हैं उनको एक ऑपरेटिंग सिस्टम दे जो कि ओपन सोर्स हो। अब ओपन सोर्स का क्या मतलब है? अब लिनक्स जैसे कि आपको मालूम है ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, वैसे ही ये भी लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है Android, ये भी ओपन सोर्स है। आप इसका सोर्स कोड देख सकते हैं, आपको online मिल जाएगा, आप जो भी चाहें। अब जैसे Android के भी डिफरेंट डिफरेंट वर्जन्स हैं, उन सभी वर्जन्स का सोर्स कोड ओपनली अवेलेबल है, उनको मॉडिफाई किया जा सकता है। अब आते हैं गाइस इसकी हिस्ट्री पे। तो गाइस जैसा कि मैंने आपको बताया था, गूगल ने जो है ये ऑपरेटिंग सिस्टम का आइडिया कहाँ से आया था, उनको ये ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम बनाने का आइडिया आया था अपनी राइवलरी कंपनी से, लाइक माइक्रो एप्पल और माइक्रोसॉफ्ट। जैसे कि उन्होंने अपने ऑपरेटिंग सिस्टम बनाए थे बट वो कॉस्टली थे, और वो ओपन सोर्स भी नहीं थे, वो क्लोज सोर्स कोड थे उनके। इसी से गूगल को आइडिया आया कि हम एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम बनाते हैं जो फ्री टू यूज़ होगा, ओपन सोर्स होगा, कोई भी इसे यूज़ कर सकेगा और ये इसकी सिक्योरिटी और इसमें फीचर्स काफ़ी यूनिक होंगे जो इसे बाकी ऑपरेटिंग सिस्टम से अलग बनाएगा। तो अब इसके कुछ कूल फीचर्स जान लेते हैं। अब देखिए, पहला कूल फीचर है हाईली कस्टमाइजेबल। अब Android जितना कस्टमाइजेबल है उससे ज़्यादा कस्टमाइजेबल कोई ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। बेसिकली आप उसकी एक एक चीज़ को कस्टमाइज़ कर सकते हैं और अगर आप जो चाहे, मतलब आप आपका navigation bar, task bar, main screen, home screen, lock screen, आपके विजेट्स और विजेट्स के साथ साथ आपके लेयर ट्रांजिशंस, मतलब आप Android में बहुत कुछ आप आप देख पा रहे होंगे, आप आप अपने जो Android फ़ोन्स आपके पास है उनमें कितनी हाई कस्टमाइजेशंस है और कुछ ऐसी कस्टमाइजेशंस है जिनके लिए आपको फ्री ऐप्स मिल जाएंगे आपके प्ले स्टोर पे। तो गाइस ये है कि Android जितना कस्टमाइजेबल ऑपरेटिंग सिस्टम कोई नहीं है, मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम। अब आईओएस में भी अब लोग कहेंगे कि आईओएस में कस्टमाइजेशन होती है, बट इतनी हाई कस्टमाइजेशन नहीं होती जितनी Android में की जा सकती है। और दूसरी चीज़ ये है कि ये ईजी कस्टमाइजेबल है, इसकी कस्टमाइजेशन कुछ हार्ड नहीं है कि आपको बहुत कुछ चीज़ें करनी पड़ेगी, कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें करनी पड़ेगी इसको कस्टमाइज़ करने के लिए। नहीं, एक सिंपल सा इंटरफेस है जिससे आप अपने जैसा चाहें उसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और नेक्स्ट पॉइंट ये है कि ईजी हार्डवेयर कंट्रोलिंग। अब देखिए, जो आपका आईओएस है यानी एप्पल के जो फ़ोन है वो उनके कोई ऑपरेटिंग सिस्टम कभी भी आपको हार्डवेयर का पूरा एक्सेस नहीं देता है, जबकि अगर आप Android को रूट कर देते हैं, अब रूट बिना रूट करे भी आपको काफ़ी ज़्यादा हार्डवेयर का एक्सेस देता है। कंप्लीट एक्सेस तो आप उसका रूट करके ले सकते हैं, बट हाँ अगर जेल ब्रेक करते हैं आप आईओएस में तो भी आप उसका कंप्लीट हार्डवेयर का यूज़ नहीं ले सकते। तो ये एक प्लस पॉइंट है हमारा Android के अंदर कि ये पूरा हार्डवेयर कंट्रोलिंग हमारे हाथ में दे देता है कि हम जैसे चाहें हमारे हार्डवेयर को, जो हमारे मोबाइल में हार्डवेयर है उसको यूज़ कर सकते हैं, उसको अपने अकॉर्डिंग रन करा सकते हैं। और नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा लैंग्वेज सपोर्ट का। अब देखिए, आईओएस के अंदर सिर्फ 40 लैंग्वेजेस अप्रॉक्स सपोर्टेड है, बट हमारे Android के अंदर, Android ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर 100 से भी ज़्यादा लैंग्वेज सपोर्ट है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है, जो कि वास्ट वर्ल्ड वाइड इसको यूज़ करने पे मजबूर कर देता है बाकी लोगों को। अब देखिए, आगे बढ़ने से पहले हम थोड़ा देख लेते हैं इसका Android आर्किटेक्चर क्या है, क्योंकि जब हम इस पे Penetration Testing परफॉर्म करेंगे या इस पे इसका यूज़ करके हम Penetration Testing करेंगे तो हमें पता होना चाहिए जो हमारी एप्लीकेशंस है वो किस तरह से हमारे कर्नल जो है, अब जैसे कि मैंने बताया ये लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है तो लिनक्स कर्नल तो हो गई, तो लिनक्स कर्नल का ये किस तरह से यूज़ करती है उसका आर्किटेक्चर हम देख लेते हैं। तो देखिए, हमारी सबसे पहली लेयर जो आती है, सबसे डाउन लेयर जो होती है, बॉटम लेयर जो हार्डवेयर को कनेक्ट करती है हमारे सॉफ्टवेयर से, तो वो होता है कर्नल। तो लिनक्स कर्नल जो है वो हमारे Android के अंदर है। सेकंड जो आती है वो आती है इसकी लाइब्रेरीज। जो लाइब्रेरीज है Android की, वो इसके बाद नेक्स्ट लेयर आती है। फिर नेक्स्ट लेयर आती है आपके Android run time and then application framework and then आपकी एप्लीकेशन जिनको आप ग्राफिकल यूजर इंटरफेस या कमांड लाइन इंटरफेस है जो कि हम Termux पे देखेंगे उसकी तरह से यूज़ कर सकते हैं ताकि आप अपने सिस्टम को एक्सेस कर पाएँ, उसके कर्नल को एक्सेस कर पाएँ। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। अब देखिए वीकनेसेस एंड सिक्योरिटी क्या है Android में। अब देखिए वीकनेस की बात करें, अब देखिए ये पॉइंट मैंने यहाँ वीकनेस और सिक्योरिटी में क्यों रखा। अब इसको आप वीकनेस कह भी सकते हैं, सिक्योरिटी भी कह सकते हैं, इसके ये इसका कोई एक सिंगल पॉइंट नहीं। अब डेटा ट्रांसपेरेंसी को मैंने यहाँ इसलिए रखा है कि Android जो है डेटा ट्रांसपेरेंसी शो करता है। अब जैसे अगर कोई ऑपरेटिंग सिस्टम है लाइक गूगल है, अगर आपसे कोई डेटा ले रहा है तो ये आपको ट्रांसपेरेंटली बताता है कि हाँ भाई हम आपके Android डिवाइस से ये डेटा ले रहे हैं, ये डेटा चुरा रहे हैं बेसिकली, क्योंकि कंपनीज हमारा डेटा चुराती है, हमें मालूम है। कोई भी चीज़ फ्री नहीं है, कोई भी चीज़ फ्री हो ही नहीं सकती, क्यों? कोई ना कोई उसकी कॉस्ट होती है। आपकी इन्फॉर्मेशन जो है वो उनके लिए काफ़ी यूज़फुल है और वो उनको पैसा दिलवा रही है, तो वो इन्फॉर्मेशन जो है आपके सिस्टम की वो लेता है। अब जो है आईफोन जो है वो भी डेटा लेता है अपने यूज़र से, अपने यूज़र से डेटा लेता है, उनके डिवाइस से डेटा लेता है, बट वो इतना नहीं बताता। वो कहता है हम डेटा नहीं लेते, बहुत कम डेटा लेते हैं, क्योंकि उसकी डेटा ट्रांसपेरेंसी इतनी नहीं है। बट Android जो है उसने अगर बोला है कि मैं इतना डेटा लेता हूँ तो वो उतना डेटा लेता है और शो करता है कि ये देखिए मैंने आपका डेटा लिया है, उसका कोई गलत यूज़ नहीं कर रहा हूँ, बट मैंने आपका डेटा लिया है। ये नहीं है कि डेटा ले लिया, चुरा लिया आपका डेटा और आप तक बात पहुंची है। ये डेटा ट्रांसपेरेंसी का फीचर मुझे काफ़ी अच्छा लगा Android में। हाँ, अब ये नेगेटिव पॉइंट भी हो सकता है क्योंकि हमारा डेटा जा रहा है, बट बेसिकली हमारा डेटा हर जगह जाता है, आप कभी भी कंप्लीट सिक्योर नहीं रह सकते, क्योंकि अगर आप इंटरनेट से कनेक्ट है तो आपका डेटा कहीं ना कहीं जा रहा है। नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा इंक्रिप्शन। अब जो Android की इंक्रिप्शन सिस्टम है वो काफ़ी अच्छा है। अगर कोई आपका Android एप्लीकेशन मोड आती है जिसमें कि वायरस है, अगर आपका इंक्रिप्शन फ़ोन का आपने चेंज ना किया, मतलब उसके साथ कुछ छेड़छाड़ नहीं करी, आपका फ़ोन का इंक्रिप्शन सही है, तो उसको बहुत मुश्किल होगी वायरस को आपको मेन सिस्टम की फाइल्स एक्सेस करने में। तो इससे ये होगा कि जो एप्लीकेशन है वो अपने एरिया में ही, अब देखिए क्या होता है, Android जो है वो एक सैंडबॉक्स में एप्लीकेशन को रन करता है, तो वो Android जो एप्लीकेशन रन होती है एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में रन होती है जो कि क्लोज्ड एनवायरनमेंट होता है Android का बनाया हुआ, उसके बाहर कोई कांटेक्ट नहीं होता है उस एप्लीकेशन का। तो उसके लिए आपको परमिशंस देनी होती है अलग, तो वो आप जब आपसे परमिशन लेता है तो आप रीड कर लीजिएगा। और हाँ, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, परमिशन की बात आई है तो अगर आप कोई भी टर्म्स एंड कंडीशन अप्लाई होती है किसी भी एप्लीकेशन पे, उनको आप एक्सेप्ट करते हैं या कोई फाइल एक्सेस या हार्डवेयर एक्सेस के लिए वो मांगते हैं, सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर एक्सेस मांगता है कोई भी एप्लीकेशन, उन्हें आप अलाउ करते हैं अगर, तो एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, उसे पढ़ ज़रूर लीजिएगा क्यों, और उसकी रिक्वायरमेंट चेक कर लीजिए। अब लाइक आपने कोई कैलकुलेटर ऐप डाउनलोड किया, वो फाइल एक्सेस मांग रहा है, उसको आप फाइल एक्सेस ग्रांट कर सकते हैं क्योंकि उसको अपना डेटा आपके डिवाइस में थोड़ा स्टोर करना होगा, इसलिए आप फाइल एक्सेस ग्रांट कर सकते हैं। बट वो अगर कॉन्टैक्ट एक्सेस मांग रहा है तो उसकी ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि ये कैलकुलेटर को आपके फ़ोन के अंदर के कॉन्टैक्ट से क्या लेना देना, उसको वो एक्सेस ना दे। क्यों? फिर क्या होगा, जिस कंपनी का वो कैलकुलेटर ऐप है वो आपके सिस्टम में जो कॉन्टैक्ट है वो लेगा, डेटा यूज़ करेगा आगे। अब उनकी अलग प्रोसेसेस होती है कि कंपनीज किस तरह से आपसे डेटा लेती है, उन्हें बेचती है, उनको मॉडिफाई करती है, वो बात अलग है। बट अभी हम सिक्योरिटी और वीकनेसेस की बात कर रहे हैं। तो नेक्स्ट जो पॉइंट आता है हमारा वो है वेरीफाइड बूट। अब देखिए इसका जो बूट है वो काफ़ी वेरीफाइड है। अब इसका बूट लोडर जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अब बूट लोडर आप अनलॉक भी कर सकते हैं, वो आ, आगे की सीरीज़ में हम देखेंगे कि हम कैसे बूट लोडर अनलॉक करके हमारे कस्टम जो है ऑपरेटिंग सिस्टम यानी रोम डाल सकते हैं हमारे Android के अंदर, वो भी आगे की वीडियोस में हम देखेंगे। बट वेरीफाइड बूट से हमारा ये मतलब है कि जो बूट जो है इसका वो काफ़ी वेरीफाइड होता है और इसमें बहुत ज़ीरो चांसेस होते हैं बेसिकली वायरस आने के, क्योंकि ये ऑफिशियल अपडेट्स होते हैं गूगल की तरफ से। और आपको मालूम है Android के अपडेट रेगुलर आते रहते हैं। क्यों? Android हमेशा अपनी सिक्योरिटी पैचेस को रिलीज़ करता रहता है, अच्छे अच्छे जो भी इनके सिक्योरिटी पैकेजेस आते हैं उनको इंक्लूड करता रहता है रेगुलर बेसिस पे। तभी आप देखते होंगे कि इसके बहुत ज़्यादा अपडेट आते हैं बहुत कम टाइम में, हर महीने आ जाते हैं अपडेट्स। तो ये, और हाँ, अपडेट करना सही रहता है। आप हमेशा अपने सिस्टम को अपडेट रखें ताकि वो सारे सिक्योरिटी पैचेस उसमें इंस्टॉल हो और कोई भी जो वल्नरेबिलिटी है वो आपके सिस्टम में ना हो। तो गाइज आज हम हमारा Lab सेटअप देखेंगे। अब बेसिकली हम बेसिक टू एडवांस बढ़ेंगे, तो पहले हमें जिन बेसिक टूल्स की ज़रूरत है हम पहले वो इंस्टॉल करेंगे और धीरे-धीरे जैसे हम कोर्स में आगे बढ़ते रहेंगे हम और भी टूल्स जो हमें नेसेसरी हैं, जो हम यूज़ कर सकते हैं Android के साथ Penetration Testing या ethical hacking करने में, तो वो हम देखेंगे। बट पहले हम बेसिक जो टूल्स हैं वो इंस्टॉल कर लेते हैं। तो सबसे पहले बेसिक टूल, अब जैसे आपको भी मालूम है कि हम जब हैकिंग करते हैं तो हमारा मेन टास्क होता है टर्मिनल पे। हम टर्मिनल पे काम करते हैं लिनक्स के अंदर या सीएमडी के अंदर करते हैं अगर हम विंडोज़ यूज़ करते हैं तो। बट हमें टर्मिनल एनवायरनमेंट चाहिए क्योंकि हमारा जो Android है वो लिनक्स कर्नल पे बेस्ड है, तो हमें एक टर्मिनल एनवायरनमेंट चाहिए। तो हम उसके लिए टूल डाउनलोड करेंगे जिसका नाम है Termux. अब Termux क्या है? बेसिकली Termux एक एमुलेटर और लिनक्स एनवायरनमेंट है। अब देखिए ये एक एमुलेटर है, ये टर्मिनल का रिलेटेड काम शो करता है, करता भी है, बट कुछ चीज़ें कुछ पॉइंट्स पे होता है कि ये आपके डायरेक्ट कर्नल से कनेक्ट नहीं हो पाता है। लिनक्स जो आपका कर्नल है उसे डायरेक्ट कनेक्ट नहीं हो पाता है और रूट जो टास्क होते हैं वो बहुत सारे ये नहीं परफॉर्म कर पाता है। बट कोई बात नहीं, हम वो भी देखेंगे कि उस इशू को कैसे सॉल्व किया जाए और बिना रूट हुए फ़ोन को आप कैसे अब रूट प्रिविलेजेस गेन कर सकते हैं और अपने टास्क एफिशिएंटली कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये कि अगर आप रूट है आपका फ़ोन या आप रूट करना चाहते हैं तो वो भी हम देखेंगे कि हम रूट में आके कैसे हम वो प्रोसेसेस को कंटिन्यू कर सकते हैं।
तो अब जैसे हमारे Termux तो इंस्टॉल हो गया है, अब बेसिकली हमें एक और सॉफ्टवेयर यानी एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी होगी जिसका नाम है हैकर्स कीबोर्ड। अब हैकर्स कीबोर्ड में ये है कि आप देखते होंगे जब हम commands टाइप करते हैं तो उनमें जैसे ये देखिए कंट्रोल की, ऑल्ट की, एस्केप की, फंक्शन कीज़, अब ये सब कीज़ हमारे नॉर्मल कीबोर्ड्स में नहीं होती है, बट हैकर कीबोर्ड के अंदर ये फंक्शन है, तो हमें ये कीबोर्ड इंस्टॉल करना होगा। अब ये कीबोर्ड इंस्टॉल हो तब तक हम हमारे Termux की थोड़ी कॉन्फ़िगरेशन देख लेते हैं। हम Termux पे चलते हैं। अब देखिए ये इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट कर रहा है अपना, ये छोटा सा ही प्रोसेस होता है। अब देखिए इसने अपना प्रोसेस स्टार्ट कर लिया। हाँ, एक चीज़ और इसमें, अब जैसे आपने apt get update, apt get install करा है, अब यहाँ पे Termux के अंदर कुछ चीज़ें apt से भी हो जाती है, बट इसमें pkg install command use होता है। बेसिकली हमें अगर कुछ इंस्टॉल करना है तो हम pkg command use करेंगे। अब पहले हम हमारा टर्मिनल, हमारा ये देखिए, वैसे आप देख पा रहे हैं हमारा जो हैकर्स कीबोर्ड है वो एक्टिवेट हो चुका है। यहाँ कंट्रोल, ऑल्ट और एस्केप की आपको दिख रहे होंगे। हम एक बार इस पर वर्क करके देखते हैं कि कंट्रोल एल यानी जो क्लियर कमांड है, तो उससे हमारा देखिए टर्मिनल क्लियर हो गया, यानी हमारा कीबोर्ड परफेक्टली वर्क कर रहा है। अब एक बार उसकी भी हम कॉन्फ़िगरेशन चेंज कर सकते हैं सेटिंग्स में जाके। अब हम टेस्ट कर रहे हैं तो हमारा कीबोर्ड आ रहा है, हमें यहाँ से सेट इनपुट एंड इनेबल, पहले इनेबल कीबोर्ड करना होगा, हैकर्स कीबोर्ड, और बाकी कीबोर्ड्स को बंद करना है एंड बैक। अब हमें सेटिंग्स पे जाना है, यहाँ कंट्रोल की लेफ़्ट कंट्रोल पे कर देते हैं, ऑल्ट की हम लेफ़्ट कंट्रोल में कर देते हैं एंड मेटा की को राइट में कर देते हैं हम। मेटा की राइट में हो गई, और कुछ चेंजेस की अभी शायद ज़रूरत है नहीं, तो हम बैक आ जाते हैं। हैकर्स कीबोर्ड सेलेक्ट किया एंड हमारा हैकर्स कीबोर्ड आ चुका है। यहाँ पे हमारी ऑल्ट की आ चुकी है। हम इसे टिल्ट करेंगे तो शायद ये हॉरिजॉन्टल में भी, अच्छा उसके लिए हमें सेटिंग्स में इसको हॉरिजॉन्टल यानी सजेस्ट लैंडस्केप मोड भी करना होगा। तो इसके बाद हम इसे मतलब अगर टिल्ट करना चाहें तो भी हम टिल्ट करके भी यूज़ कर सकते हैं, बट बेसिकली हमारे यहाँ ऑल्ट का काम और शिफ्ट का काम ये हो जाता है। और आप टर्म Termux पे जब जाते हैं, बेसिकली Termux का जो खुद का कीबोर्ड है वो भी परफेक्ट है, क्योंकि उसमें भी कंट्रोल एस्केप ऑल्ट कीज है। बट कुछ चीज़ों में अब जैसे आप जहाँ पे विदाउट Termux के बाहर अगर कहीं काम करते हैं तो वो आपका कीबोर्ड काफ़ी हेल्प कर देता है। अब देखिए ये जो Termux है, अब ये कम्प्लीटली न्यू है, कंप्लीट इसके अंदर कुछ है नहीं, क्योंकि हमारा Android कोई हैकिंग डिवाइस है नहीं, हमें इसे बनाना पड़ेगा। तो इसके अंदर हमें कुछ पैकेजेस इंस्टॉल करने पड़ेंगे, तो वो हम देखेंगे आगे।
तो शुरू करते हैं हम Termux के basic commands के बारे में जानना, इससे फेमिलियर होते हैं। तो देखिए अभी हम हमारे Termux पे पहुंच चुके हैं। अब बेसिकली सबसे पहला कमांड हम देखते हैं, हम जैसे हम टर्मिनल को ओपन करते हैं, काफ़ी सारे टेक्स्ट पहले से ही प्री रिटर्न है, हमें वो नहीं चाहिए, हम एकदम न्यू टर्मिनल से एकदम क्लियर स्क्रीन से वर्क करना चाहते हैं, तो हमें बस क्लियर कमांड टाइप करना है एंड एंटर। अब देखिए सब क्लियर हो चुका है। अब क्लियर होने के बाद अब हमें हमारे जो डॉलर साइन है उसके आसपास कुछ दिख नहीं रहा। वैसे हमारे टर्मिनल पे हमें दिखता है कि हमारी प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी क्या है, बट इसमें हमें Termux में नहीं दिख रहा है, तो कोई बात नहीं, हम उसे चेक कर सकते हैं। हमारा कमांड है डायरेक्टरी चेक करने का, present working directory P N यानी P W D and enter. अब देखिए ये बता रहा है slash data dot com dot Termux slash files slash home के अंदर हम अभी वर्क कर रहे हैं। अब मैं इसको डायरेक्टरी को चेंज करना चाहता हूँ। अब जैसे मैं चाहता हूँ कि मैं एक फॉरवर्ड बैक फोल्डर बैक आऊँ, तो इसके दो तरीके हैं। बेसिक तरीका हम C D then files and enter. अब देखिए इसके अंदर ये फाइल नहीं है, क्यों? क्योंकि हम होम फोल्डर के अंदर कुछ नहीं। अब जैसे हम इसको लिस्ट करते हैं एंड एंटर, लिस्ट क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोई फाइल है ही नहीं, इसलिए हम फाइल्स में नहीं जा पा रहे। बट अगर हमें बैक जाना है तो हम क्या करेंगे, C D space dot dot. अब C D dot dot and enter. अब हम हमारी प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी चेक करते हैं, हम फाइल्स के अंदर आ चुके हैं। अब हम इस फाइल्स के अंदर के डेटा को लिस्ट करते हैं एल एस कमांड से, यानी लिस्ट कमांड से। अब इसमें आप देख पा रहे हैं होम एंड यूजर दो फोल्डर्स है। अब इसमें हमें हमारा फोल्डर शो हो रहा है, तो हम इस फोल्डर में जा सकते हैं सी डी कमांड के through, C D command and then home and enter. अब हम अगर ये प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी चेक करेंगे तो हमें दिख रहा है कि हम होम फोल्डर में हैं। तो इसमें यही है कि हमारा जो डायरेक्टरी है वो डायरेक्ट हमें हमारे साइन से पहले शो नहीं होता। हमें डायरेक्टरी अगर देखनी है तो हमें बार बार P W D command use करना होगा ताकि हम हमारी प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी देख सकें। अब यहाँ पे हम एल एस करते हैं तो हम देखते हैं हमने यहाँ पे कोई फाइल क्रिएट नहीं कर रखी है, या, यानी ये फोल्डर एम्प्टी है। तो हम एक बार इसमें यहाँ एक फाइल क्रिएट करते हैं। तो फाइल क्रिएट करने का काम टच कमांड करता है। हम टच लिखेंगे, आ, इस फाइल का नाम लिख देते हैं हम test dot T X T and enter. अब हम जब लिस्ट करेंगे इसे तो हम देख पा रहे हैं कि हमारी test dot T X T file यहाँ पे दिख रही है। अब हम अगर इसके अंदर, अब जैसे वैसे तो ये एम्प्टी है, तो हम अगर इसे cat test dot T X T करते हैं तो हमें कुछ नहीं शो हो रहा क्योंकि ये फाइल एम्प्टी है। और इसका एक एक चीज़ ये भी हो सकती है कि शायद हमारे पास इसकी परमिशन ना हो, तो उसकी परमिशन को एक बार चेक कर लेते हैं हम कि हमारे पास इसकी परमिशन है इसको रीड करने की। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, सी एच मोड यानी change module, then but change module करने से पहले हम पहले चेक कर लेते हैं कि L S then dash L and enter. अब देखिए रीड राइट, रीड और राइट परमिशन है इस test dot T X T file के लिए। कोई बात नहीं, हमारे पास हमें इतनी परमिशन चाहिए, हमें इसे एग्जीक्यूट नहीं करना है, इसे एग्जीक्यूटेबल परमिशन की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसके अंदर अगर कुछ ऐड करना है तो हम नैनो टेक्स्ट एडिटर यूज़ कर सकते हैं, nano test dot T X T and enter. अब यहाँ पे हमारा टेक्स्ट एडिटर ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे हम लिख देते हैं हेलो एवरीवन। हमने यहाँ पे हमारा टेक्स्ट लिख दिया। अब हमें इसे एग्जिट करने से पहले इसको सेव करना है। अब इसको सेव करने के लिए हमें कंट्रोल टैप करना है and then O, control O से सेव हो चुका है ये। एंड then हमें इसे एम करना है, सॉरी इस पर एंटर करना है and control then X, exit हो चुका है। अब हम हमारा अगर कैट कमांड डालते हैं और test dot T X T को ओपन करते हैं, हमने test dot T X T open किया तो हमारा जो उसके अंदर का जो टेक्स्ट है यानी हेलो एवरीवन वो शो हो रहा है। तो ये था हमारा बेसिक टेक्स्ट एडिटिंग के लिए और उसकी अंदर की फाइल्स को सेव करने के लिए कैसे आप सेव कर सकते हैं। अब हाँ, अगर आपको रनिंग प्रोसेसेस चेक करने हैं तो आप क्या कर सकते हैं, तो आप टॉप कमांड टाइप कर सकते हैं एंड एंटर। अब देखिए यहाँ पे आप तीन चीज़ें देख पा रहे हैं रन होती हुई। अब उनकी पी I D show हो रही है, उनके नाम शो नहीं हो रहे हैं। यहाँ पे देखिए तीन टास्क रन हो रहे हैं, तीन टोटल है, वन रनिंग है, दो स्लीपिंग है। अब हम इसे, हमारी ये तो हमारा शो हो रहा है फुल स्क्रीन पे, अब हम यहाँ कुछ भी लिखेंगे तो वो लिख नहीं पा रहे हैं हम, तो हमें इसे एग्जिट कैसे करना है। अब इसको हम करेंगे control tab and then C. अब कंट्रोल सी अगर वर्क नहीं करता है, वैसे बेसिकली कंट्रोल सी वर्क कर जाता है, बट अगर यहाँ पे हमारा कंट्रोल सी अगर वर्क ना करे तो हम कंट्रोल जेड भी कर सकते हैं। हम कंट्रोल सी पे टैप करते हैं, ओके, हमारा यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हमारा यहाँ वापस आ चुका है हमारा डॉलर साइन यानी टर्मिनल। हम इसे क्लियर कर देते हैं वापस, ये हमने क्लियर कर दिया। अब देखिए अगर आपको कुछ भी चीज़ गिट क्लोन करनी है, हमें कोई टूल करना है, अब हम एक बार ब्राउज़र पे चलते हैं, हम ब्राउज़र पे आते हैं, फ़ोन इन्फोजा गिटहब। अब हम ये एक टूल है फ़ोन इन्फोजा नाम से, एक रिपोजिटरी है गिटहब की। इससे जो स्क्रिप्ट है वो आप इंफॉर्मेशन मतलब मोबाइल फ़ोन नंबर से कुछ इन्फॉर्मेशन गैदरिंग करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इससे मतलब फ़ोन नंबर की इन्फॉर्मेशन गैदर की जाती है। अब देखिए यहाँ पे हम गिटहब पे आ चुके हैं, गो टू फाइल, इसे हम डाउन कर देते हैं एक बार। अब हमें यहाँ से बेसिकली सिंपली यहाँ से लिंक कॉपी करना है, कॉपी लिंक, यहाँ से क्रॉस बैक आ जाते हैं एंड हम चलते हैं हमारे Termux पे वापस। अब यहाँ पे हमें करना है गिट। अब पहले हम हमारी प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी चेक कर लेते हैं, हम होम फोल्डर में ही हैं, परफेक्ट। अब यहाँ पे हम करते हैं गिट एंड then clone.
गिट क्लोन एंड टैप करके रखते हैं यहाँ पे एंड पेस्ट। हमारे यहाँ पे लिंक पेस्ट हो चुका है गिटहब का एंड एंटर। अब देखिए ये कह रहा है हमारे पास गिट पैकेज ही इंस्टॉल नहीं है, तो हमें गिट पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा पहले गिट क्लोनिंग के लिए। अब देखिए यहाँ पे Termux के अंदर apt get work नहीं करता है, यहाँ पे pkg work करता है। अब मतलब आपको अगर कुछ डाउनलोड करना है तो आप apt get install नहीं लिखेंगे, आपको लिखना पड़ेगा pkg install। अब हम pkg then install git, हम गिट को इंस्टॉल कर लेते हैं। Pkg update, हम एक बार अपडेट करते हैं इसे ताकि चेक करते हैं क्या एरर आ रही है। Repositories is under maintainance और डाउन। अब देखिए अब हमारे यहाँ पे पैकेज, अब एक बार हमने अपडेट कर दिया था तो हम पैकेज का आ चुका है, डाउनलोड करना है या नहीं, येस एंड नो, हमने वाई टाइप करके येस कह दिया है, एंटर करते हैं। अब इसकी डाउनलोड प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है। अब हम एक बार इस टर्मिनल को वापस क्लियर कर देते हैं एंड एंटर। अब देखिए यहाँ जो अपर एरो है उससे हम हमारे पिछले कमांड की तरफ मूव करते हैं, जैसे हम हमारे कीबोर्ड से अपर कमांड से मूव करते थे, हम हमारे पहले गिट क्लोन वाले कमांड पे आ जाते हैं एंड देन एंटर। अब देखिए ये फ़ोन इन्फोजा वाले को क्लोन कर रहा है। अब देखिए यहाँ हमारा फ़ोन इन्फोजा जो टूल है वो डाउनलोड हो चुका है। अब हम एक बार लिस्ट कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे लिस्ट करने पे हमारी एक जो टेस्ट फाइल जो हमने क्रिएट की थी और फ़ोन इन्फोजा जो टूल है वो यहाँ आ चुका है। हम एक बार एल एस डैश एल करके उसकी परमिशंस चेक कर लेते हैं। ठीक है, परफेक्ट, इसके पास एग्जीक्यूटिबल परमिशन भी है। हम सी डी करके उस फोल्डर में जाते हैं। अब देखिए यहाँ जो ये की है ये टैब का काम करता है। हमने फ़ोन इन्फोजा के अंदर गए, एक बार मैं क्लियर कर देता हूँ। हाँ, अब हम एल एस करते हैं। अब देखिए फ़ोन इन्फोजा के अंदर हम आ चुके हैं। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ हमें मेन डॉट गो फाइल दिख रही है। अब यानी गो फाइल को रन करने के लिए अब हमें गो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा पहले। बट कोई बात नहीं, हम अभी ये फ़ोन इन्फोजा पे बाद में जाएंगे क्योंकि हम फ़ोन इन्फोजा से पहले हम बेसिक commands को देख रहे हैं। तो हमने ये देखा कि गिट क्लोन और गिट कमांड कैसे यूज़ करते हैं। हम एक बार टर्मिनल क्लियर करते हैं। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट कमांड की तरफ। अब हमने कितने सारे commands अभी रन करे हैं वो अगर हमें चेक करना है तो वो कैसे चेक करेंगे? वो हमें चेक करने के लिए हमारा कमांड है हिस्ट्री कमांड। हिस्ट्री टाइप किया एंड देन एंटर। अब ये देखिए ये नंबर वाइज हमारी सारी हिस्ट्री आ चुकी है, हमने कौन कौन से कमांड टाइप किए थे। हाँ, अब यहाँ पे आप कंट्रोल प्रेस करके देन एल दबाएंगे तो कंट्रोल एल क्लियर का शॉर्टकट है, उससे आपका टर्मिनल क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ पे आप पैकेज इंस्टॉल कमांड को, जैसे मैंने आपको बता दिया कि हम पैकेज इंस्टॉल कमांड यूज़ करते हैं, पैकेज इंस्टॉल अब वहीं अगर हमें कोई पैकेज रिमूव करना है तो हम पैकेज रिमूव कमांड यूज़ करेंगे। अब पैकेज रिमूव देन गिट। अब वैसे गिट की हमें ज़रूरत पड़ेगी आगे, बट फिर भी मैं आपको एक बार इसे रिमूव करके बता देता हूँ ताकि बता सकूँ मैं कि पैकेज रिमूव कमांड कैसे वर्क करता है। एंड देन एंटर। अब देखिए ये हमसे पूछ रहा है कि हम इसे कंटिन्यू करें, मतलब डिलीशन, डिलीशन का प्रोसेस कंटिन्यू करें या नहीं। तो हम एक बार वाई करके एंटर करते हैं। देखिए रिमूविंग गिट और गिट कंप्लीटली रिमूव हो चुका है। हम एक बार वापस चेक करते हैं कि हमारा गिट कमांड है या नहीं। नो सच फाइल और डायरेक्टरी। हम एक बार वापस से हमारी गिट इंस्टॉल कर लेंगे क्योंकि हमें गिट की ज़रूरत है। पैकेज इंस्टॉल गिट, ठीक है, हमारा ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका। अब हमें एक बार हमारा A P T then update then and and sign A P T upgrade dash Y यानी फुल सिस्टम अपडेट हम एंटर करते हैं। अब ये अपडेट अपग्रेडेशन का प्रोसेस है। अब यहाँ पे देखिए रिपोजिटरी अभी भी maintainance पे है। अगर हम इसे सेम कमांड को पैकेज से रिप्लेस करें तो क्या होगा, P K G package update and and package upgrade and enter. अभी भी रिपोजिटरीज का प्रॉब्लम आ रहा है, बट कोई बात नहीं, उसको हम रिजॉल्व कर लेंगे। हाँ, अब हमने यहाँ पे जो एंड एंड कमांड यूज़ किया था वो किसके लिए था, वो था सीक्वेंसिंग कमांड, ये था सीक्वेंस कमांड। इसका मतलब ये है कि हमने जो पहला कमांड बोला है वो कमांड अगर एग्जीक्यूट होता है तब उसके एग्जीक्यूशन के बाद एंड होने पर ही सेकंड कमांड एग्जीक्यूट होना चाहिए। ये होता है एंड एंड का यूज़। हम अब इसे क्लियर करते हैं। अब हमें अगर हमारे नेटवर्क सेटिंग्स देखनी है हम, तो हम यहाँ पे लिखेंगे I F config, जो कि हम यूज़ करते हैं काफ़ी। I F config type किया एंड देन एंटर. अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हमारे VLAN, E I D, session I D, लोग, ये सारे हमें यहाँ पे हमारे शो हो रहे हैं। यहाँ हमारी लोकल I P, हमारी I P, ये यहाँ पे सारी शो हो रही है। हम इसे क्लियर कर देते हैं। अगर हमें कोई फाइल लोकेट करनी है, अब बढ़ते हैं थोड़ा लोकेटिंग कमांड की तरफ। अगर हमें हमारी कोई फाइल लोकेट करनी है, अब जैसे हमने एक फाइल क्रिएट की थी टेस्ट डॉट टी एक्स टी, तो हम एक बार इसे लोकेट कमांड और ग्रैप कमांड, दो कमांड होते हैं। एक बार हम लोकेट कमांड से टाइप टेस्ट करते हैं इसे, test dot T X T and enter. अब देखिए ये कमांड, अब देखिए आप Termux पे टर्मिनल पे चलाते हैं तो ये कमांड आराम से वर्क कर लेता, पर Termux पे ये पैकेज इंस्टॉल करने की कह रहा है। ठीक है, हम इस पैकेज को इंस्टॉल कर देंगे।
एम लोकेट। अब ये है कि Termux कंप्लीटली टर्मिनल नहीं है, ये एमुलेटर है, तो आपको इसमें काफ़ी सारे टूल्स जो आप टर्मिन टर्मिनल पे करते थे, कुछ कमांड जो आपको लगता था कि टर्मिनल वाले ही हैं, तो टर्मिनल पे क्लिक करते ही, टाइप करते ही एंटर करते थे और वो एग्जीक्यूट होते थे, क्योंकि वो पैकेजेस उबंटू के साथ आते थे। बट हमें यहाँ पे उनको इंस्टॉल करना पड़ेगा हर एक के लिए, क्योंकि ये सिर्फ एमुलेटर है। तो हम एक बार हमारा Termux वापस लोकेट कमांड करते हैं एंटर। अब देखिए इसके कोई फाइल लोकेट नहीं हुई है। हम एक बार एल एस करते हैं, हम सी डी डॉट डॉट से बैक आते हैं। अब हम एल एस करते हैं। अब हम एक बार हमारा लोकेट कमांड यूज़ करते हैं एंड एंटर। अभी भी इसे test dot T X T file locate नहीं हुई है। Okay, locate not set, no such file in m locate dot D B. अब ये डेटाबेस में से चेक कर रहा है, हमें वो चीज़ की ज़रूरत नहीं है, तो हम ग्रैब करेंगे, ग्रैब टेस्ट, हम एक बार इतना ही लिखते हैं, इसको वर्क करने देते हैं। यहाँ शायद ग्रैब कमांड काफ़ी टाइम ले रहा है, हम एक बार इसे स्टॉप कर देते हैं। यहाँ हम पी डब्ल्यू डी करके हमारी डायरेक्टरी चेक कर लेते हैं एंड then L S. अब यहाँ से हमें कोई फोल्डर या कोई टेक्स्ट फाइल को अगर मूव करना है, हम एक बार पहले रिमूव और उन commands पे जाते हैं, तो अगर हमें इसे मूव करना है तो हम पहले एक बार हम इसे कॉपी कर लेते हैं। कॉपी के लिए हमारा कमांड है C P command, copy test dot T X T to. अगर हमें इसको यहीं पे कॉपी करना है तो हम यहीं पे इसे कॉपी भी कर सकते हैं, देन स्लैश फोन इन्फोजा। अब हम स्पेलिंग चेक करें, हाँ फोन इन्फोजा, देन स्लैश, एक बार इसे फोन इन्फोजा के अंदर करते हैं। अब देखिए phone infoja read only file system है, यहाँ पे हम नहीं क्रिएट कर सकते, तो हम इसको एक बार क्लियर करते हैं। हम एल एस पे जाते हैं। अब हम एक बार इसको रीनेम करते हैं। अब रीनेम का तरीका क्या है, आप रीनेम के लिए एम वी कमांड यूज़ करेंगे, M V test dot T X T to file dot T X T and enter. अब हम एल एस करेंगे तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे टेस्ट डॉट टी एक्स टी बन चुका है फाइल डॉट टी एक्स टी। इससे आप अब move M V command move command है, अब इसको आप फाइल को इधर से उधर मूव कराने में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये कमांड एक ही जगह पे अगर आप करते हैं तो वो उसे रीनेम कर देता है। अब कैसे, क्योंकि इसने test dot T X T file को कॉपी करा यहीं पर file dot T X T के नाम से, तो वो फाइल इस पे ओवरराइड हो गई, यानी रीनेम हो गई।
तो बेसिकली ये एरर एक वज, जिस वजह से आ रहा है वो वजह ये है कि हम हमने जो Termux है वो डाउनलोड किया है प्ले स्टोर से, और प्ले स्टोर का जो वर्जन है Termux का वो अभी फुल्ली अपडेटेड नहीं है, क्योंकि एक सर्टेन डेट के बाद Termux पे प्ले स्टोर पे अपडेट आना Termux का बंद हो गया था। तो इस एरर को सॉल्व करने के दो वेज हैं। तो चलते हैं, सबसे पहले वे को मैं बता देता हूँ आपको। हमें Termux ओपन करना है। अब आप देखते हैं हम P K G update package update command run करके देखते हैं क्या एरर आ रही है। देखिए 403 फॉरबिडन एरर और यहाँ repository is under maintainance और डाउन। तो इस एरर को सॉल्व करने का पहला मेथड ये है कि हमें इसकी Repository फाइल जो है वो चेंज करनी होगी। हम पहले इसको क्लियर कर देते हैं। अब हमें टाइप करना है termux hyphen change hyphen repo, termux change repo and enter. अब देखिए ये जो आया है, अब यहाँ पे आपको इन एरोज की, ये जो एरोज कीज है, यहाँ से आपको डाउन आना है, स्पेस बार से सेलेक्ट करना है, यहाँ डाउन होना है, स्पेस बार से सेलेक्ट करना है एंड देन एंटर प्रेस करना है। फिर आपको यहाँ डाउन आना है और ग्रिमलर जो मिरर लिंक है इसको सेलेक्ट करना है। अभी हमारा ऑफिशियल Repository पे चल रहा है, हमें थर्ड जो है मिरर बाय ग्रिमलर इसको स्पेस से सेलेक्ट करना है एंड देन एंटर प्रेस करना है, ओके। अपने आप आपका एपीटी अपडेट कमांड रन होगा। 46 पैकेजेस कैन बी अपग्रेडेड, यानी हमारा कमांड वर्क हो चुका है, हमारा एपीटी गेट अपडेट जो है वो कमांड चल रहा है सही से। अब हम एपीटी देन अपग्रेड करते हैं, एपीटी अपग्रेड कर देते हैं। Do you want to continue, yes and enter. तो देखिए ये था हमारा पहला मेथड जिससे हमारा ये एरर सॉल्व होता है। दूसरा मेथड भी आप ट्राई कर सकते हैं, वो इजी है थोड़ा। उसमें बस आपको इसका एप्लीकेशन का ऑफिशियल जो वर्जन है, जो अपडेटेड है, जिसपे सारे रेपोज और लिंक्स अपडेटेड है, आप उससे डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखिए ये प्रोसेस इंस्टॉलेशन हो रहा है, ये हम कंप्लीट होते ही हम सेकंड मेथड की तरफ बढ़ेंगे। अब यहाँ पे ये कह रहा है keep the action of the version, हमें यहाँ पे येस करना है एंड एंटर। अब एक बार और शायद हमसे ये येस और नो का पूछेगा क्वेश्चन, हाँ हमें यहाँ फिर येस करना है and then enter, yes and then enter. अब ये हमसे कह रहा है बैश शेल ही रखना है, हम येस करेंगे, एंटर करते हैं। अब देखिए यह हमारा अपग्रेड अपडेट कंप्लीट हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं सेकंड मेथड की तरफ। अब सेकंड मेथड के लिए हमें चलना पड़ेगा ब्राउज़र पे। हम हमारे ब्राउज़र पे आते हैं। अब यहाँ पे हमें सर्च करना है एफ ड्रॉइड एंड एंटर। अब एफ ड्रॉइड जो है उस पर हमें क्लिक करना है और एफ ड्रॉइड जो एप्लीकेशन है हमें वो इंस्टॉल करनी है। अब ये हमें आगे भी बहुत काम आएगी ये एप्लीकेशन। अब जैसे कि आप देख पा रहे हैं F Droid is an free open source software application platform. तो हम इस पर चलते हैं, इसकी एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं।
डाउनलोड एफ ड्रॉइड पे क्लिक करेंगे हम, देन डाउनलोड। तो ये हमारा एफ ड्रॉइड डाउनलोड हो चुका है। अब इसे हम इंस्टॉल करते हैं, इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं। अब बेसिकली इस एफ ड्रॉइड के अंदर जो एप्ली-, ये एप्लीकेशन स्टोर है, तो इसके अंदर हमें जो Termux जो एप्लीकेशन है उसका जो लेटेस्ट वर्जन है लेटेस्ट रिपोजिटरीज के साथ वो मिलेगा। अब जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं अपडेटिंग रिपोजिटरीज, ये फर्स्ट इंस्टॉल के बाद थोड़ा सा टाइम ले सकता है। हम यहाँ एक बार जैसे सर्च पे क्लिक करके देखते हैं हमारा आ रहा है क्या। यहाँ पे हमें Termux लिखना है एंड देन सर्च। हमें थोड़ा वेट करना ही पड़ेगा अपडेटिंग रिपोजिटरी अपडेट हो, अपडेट हो तब तक। अगर यहाँ पे आपका अब जैसे अपडेटिंग में हमें काफ़ी टाइम ले रहा है, अगर आपके भी यहाँ अपडेट में थोड़ा टाइम लेता है तो वैसे आप फ़ोन, हाँ ये जैसे हमारा अपडेट कंप्लीट हो चुका है, ये यहाँ पे शो हो रहा है। अब हमें यहाँ सर्च पे आना है एंड यहाँ पे हमें Termux लिखना है। हम यहाँ Termux लिखेंगे। अब देखिए ये टर्मिनल एमुलेटर विथ पैकेजेस, ये वाला हमें इंस्टॉल करना है। अब देखिए हमारा अभी इंस्टॉल हो रखा है, तो हम यहाँ से अनइंस्टॉल करके फिर इसको इंस्टॉल करेंगे, तब यहाँ पे आएगा सही से। बट हम वैसे एरर रिजॉल्व कर चुके हैं मेथड वन के अकॉर्डिंग, बट आपका उससे भी अगर नहीं होता है या फिर आप चाहते हैं हम इतना commands और ये सब नहीं करें, तो आप डायरेक्ट यहाँ से आप कर सकते हैं एफ ड्रॉइड पे। अब एफ ड्रॉइड पे हम आगे भी जैसे ए पी आईज और विजेट्स का भी यूज़ करेंगे आगे की वीडियोज़ में, तो इन दो मेथड से आपकी ये एरर रिजॉल्व हो जाएगी। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना पैकेज अपडेट और अपग्रेड करना है, तो आप यहाँ लिखेंगे apt update then and and apt upgrade and enter. ठीक है, हमारा कंप्लीटली अपडेटेड है, अपग्रेडेड है। अब हमें करना है apt install I N S T A L L install python 2, apt install python 2, enter करेंगे, कंटिन्यू करना है येस एंड एंटर। अब देखिए कुछ पैकेजेस python2 में रिटर्न होते हैं और कुछ हमारा मतलब कुछ जो स्क्रिप्ट्स हैं हमारी वो python2 में रिटर्न होती है और कुछ होती है जो python3 में रिटर्न होती है। तो हमें एक बार के लिए दोनों ही इंस्टॉल कर लेना चाहिए ताकि हमारी जो स्क्रिप्ट्स है वो रन हो सके। अगर हमें python3 से रन करनी है तो हम python3 से रन करेंगे और python2 से रन होती है तो हम python2 से रन करेंगे। ये हमारी python2 का अनपैकिंग प्रोसेस चालू हो चुका है। अब ये कंप्लीट इंस्टॉल हो रही है।
तो ये python2 हमारी इंस्टॉल हो चुकी है। अब हम इसमें python3 इंस्टॉल करेंगे हमारी। तो इसके लिए बेसिकली हमें अप एरो से पहले वाले कमांड पे आना है। अब यहाँ 2 से हमें 3 नहीं लिखना है, वैसे पाइथन डिफ़ॉल्ट में 3 ही आता है अभी, तो हमें apt install python करना है and enter, continue, yes and enter. अब ये हमारा python3 इंस्टॉल हो रहा है, पहले डाउनलोड होगा फिर इंस्टॉल होगा। तो ये डाउनलोडिंग प्रोसेस चल रहा है हमारा। अब देखिए यहाँ पे हमारा python2 और python3 इंस्टॉल हो चुका है। अब कुछ पैकेजेस जो होते हैं वो एक पर्टिकुलर वर्जन मांगते हैं पाइथन का। अब जैसे लाइक कोई पैकेज है या कोई स्क्रिप्ट है जो कह रहा है वो पाइथन वर्जन 3.9.4 पे ही इंस्टॉल हो, मतलब रन होगा। तो अगर ऐसा कुछ होता है, बेसिकली वैसे इतने ज़रूरत पड़ेगी नहीं उस चीज़ की, बट अगर फिर भी आपको कोई पर्टिकुलर एक वर्जन चाहिए तो आपको apt, एक बार वापस से अप एरो से सेम कमांड पे आते हैं, apt install python, then आपको इक्वल्स टू साइन लगाना है, is equals to, and then आपका जो भी वर्जन है, लाइक अगर आपका वर्जन है 3.9.4 तो आपको ये वर्जन लिखना है एंड एंटर कर देना है, तो ये आपका पर्टिकुलर वर्जन इंस्टॉल हो जाएगा। हम टर्मिनल क्लियर कर देते हैं, हम Termux ओपन करते हैं। अब देखिए हमने ये है अपना बैनर तो पहले ही क्रिएट कर दिया था, बट हम जब एल एस करते हैं, सी डी करते हैं, ये नॉर्मल टेक्स्ट, ये जो थीम है वो हमें पसंद नहीं आई, हमें इसे चेंज करना है। तो सबसे पहले तो आपको pkg install git, आपको गिट इंस्टॉल करना है। गिट इंस्टॉल्ड है पहले से, अगर नहीं है तो आपको गिट इंस्टॉल कर लेना है। फिर उसके बाद आपको जाना है अपने ब्राउज़र पे, हम Termux बैनर वाला हटा देंगे। यहाँ पे हम नए न्यू टैब पे आपको लिखना है O my Z H Z S H. Z H S एक स्क्रिप्ट है, मतलब वैसे तो एक शेल है ये एक टाइप का, जेड एच एच। हम यहाँ पे गिटहब लिखेंगे एंड एंटर। हमें यहाँ पे इसे क्लिक करना है। अब देखिए इसने बेसिक इंस्टॉलेशन यहाँ दे रखी है, यहाँ पे इसने तीन commands दे रखे हैं कि आप कैसे इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो हम ये डब्ल्यू गेट वाला कमांड यूज़ करेंगे, हम इसे कॉपी करेंगे, हम हमारे Termux पे आएंगे, इस कमांड को यहाँ पे हमें पेस्ट करना है, हम यहाँ पे इस कमांड को पेस्ट करेंगे। अब देखिए पैकेज इंस्टॉल डब्ल्यू गेट, अब डब्ल्यू गेट इंस्टॉल नहीं है इसमें, तो हम इसे package install then W get install करेंगे एंड एंटर। कंटिन्यू करने के लिए वाई प्रेस करेंगे एंड एंटर।
अब हम हमारे प्रीवियस कमांड को अप एरो से जो हमने एस एच कमांड था उसको एंटर करेंगे। अब देखिए यहाँ जेड एच इंस्टॉल नहीं है, कोई बात नहीं, हम जेड जेड एच का यहाँ से लिंक कॉपी करेंगे। यहाँ गिटहब के साथ हमें यहाँ पे सी ए बी ए यहाँ कैबेज टाइप लिखना है। अब यहाँ जो पहला लिंक आया है हम इस लिंक को कॉपी करेंगे। यहाँ से हमने इसको किया कॉपी, हम बैक आएंगे। यहाँ वैसे आपको बेसिक इंस्टॉलेशन समझ में आएगा नहीं क्योंकि ये दूसरी लैंग्वेज में है, बट फिर भी हम Termux पे चलते हैं। यहाँ पे लिखते हैं git clone and then link paste कर देते हैं हमारा एंड एंटर। टर्मिनल क्लियर करते हैं। अब हम एल एस करते हैं। यहाँ पे हमारा Termux ओ माई जेड एच आ चुका है। हम यहाँ पे सी डी करेंगे, इस फोल्डर पे जाएंगे, tab and enter L S. अब यहाँ पे हमें Install डॉट एस एच को रन करना है। हम बैश Install डॉट एस एच को रन करेंगे। इसे अलाउ परमिशन दे देते हैं। बेसिकली वो परमिशन ऐसे मांगता नहीं अगर आपने इंस्टॉल करने के बाद सारी परमिशन दे रखी हो तो। अब ये देखिए आपके पास यहाँ 43 अलग-अलग तरह की आ चुकी है थीम्स। अब यहाँ पे आप कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। आ, हम एक बार ज़ीरो करके एंटर करते हैं। आ, यहाँ पे भी आ रखी है कई सारी, हम कोई भी एक चूज़ कर लेते हैं, लाइक 12 चूज़ करते हैं एंड एंटर। अब ये अब ये कह रहा है please restart the Termux app. हम इसे एग्जिट करते हैं, एंटर। अब इस Termux को वापस ओपन करते हैं। देखिए यहाँ पे हमारा थीम आ रहा है। और हाँ, अब आप यहाँ देख पा रहे हैं हमारा जो हमने बैनर लगाया था वो बैनर यहाँ पे नहीं आ रहा है। आ, हम तो हमारा यहाँ शेल चेंज हुआ है। हम इसे भी वापस आप प्रीवियस मेथड से यहाँ पे अपना बैनर है वापस क्रिएट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपकी ये थीम यहाँ पे जो है, यहाँ पे ये थीम चेंज हो गई, एल एस एंड एंटर। ये लुक काफ़ी अच्छा है। और हाँ, आप इसको चाहते हैं चेंज करना तो आप ये Termux dot O H Z H S पे जाएँ, यहाँ पे वापस इसे इंस्टॉल पे क्लिक करें और जो भी आपको थीम सेलेक्ट करनी है लाइक 2 3 4 नंबर, जो भी आपको अच्छा लगे आप ट्राई कर करके जो आपको थीम पसंद आए वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए अब हम Termux ओपन करते हैं। तो Termux या तो ऐसे नॉर्मल आता है या हम एक बार एग्जिट करते हैं इसे एंड इसे ओपन करेंगे। तो देखिए ये बेसिक सा इतना टेक्स्ट प्री रिटर्न आता है वही आता है। तो अब हम यहाँ चाहते हैं यहाँ हमारा नाम हो, एक कूल लुक हो, तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें पी के जी इंस्टॉल गिट, हमें सबसे पहले गिट इंस्टॉल करना है। हम गिट इंस्टॉल करेंगे, हम इसे वाई करके कंटिन्यू येस करेंगे। अब देखिए ये हमारा गिट इंस्टॉल हो चुका है। अब हमें जाना है हमारे ब्राउज़र पे, हमें यहाँ न्यू टैब ओपन करना है। अब यहाँ लिखना है Termux बैनर एंड एंटर। अब Termux बैनर लिखते ही जो सबसे पहला लिंक आ रहा है हमें उसे ओपन करना है।
यहाँ पे जाके हमें कॉपी लिंक करना है, हमें लिंक को कॉपी करना है एंड हम वापस हमारे Termux पे आते हैं। हम Termux पे आए, अब यहाँ पे हमें करना है git clone and then paste the link, ठीक है, एंड एंटर। क्लियर करते हैं। अब इसे एल एस करते हैं हम, हमारे यहाँ Termux बैनर हमारे शो हो रहा है। अब हमें इसको सी डी करके इसके अंदर जाना है, इस फोल्डर के अंदर हम लिखेंगे Termux, then tab enter L S। अब यहाँ हमें requirement dot S S file को पहले रन करना है, तो उसके लिए हम करेंगे बैश रिक्वायरमेंट्स, हम टैब प्रेस करते हैं और requirements dot S H and enter. अब पहले ये रिक्वायरमेंट्स इंस्टॉल करेगा, कंटिन्यू यस, हम इसे यहाँ पे यस करेंगे, एंटर।
तो गाइस यहाँ पे इसने रिक्वायरमेंट्स फाइल अपनी इंस्टॉल कर चुका है ये। अब हम एल एस करते हैं एंड एंटर। अब देखिए हमें सिर्फ टी डैश बैन जो है डॉट एस एच ये स्क्रिप्ट रन करनी है, bash then space T and then हम टैब प्रेस कर देते हैं एंड एंटर। अब व्हाट्स योर नेम, अब यहाँ पे हमारा नाम लिख देते हैं and enter. What's your को से नेम, अब अपना कोई भी अपना नेम एंटर कर सकते हैं, लाइक मैं साइबर फिनिक्स एंटर करूँगा, साइबर फिनिक्स एंड एंटर। अब यहाँ पे आपको डायरेक्ट, अब ये आपका बैनर बन चुका है। अब यहाँ पे आपको एग्जिट करना है। अब वापस जब आप Termux ओपन करेंगे, देखिए यहाँ पे आपका नाम साइबर फिनिक्स एंड देन आपका नाम एकदम कूल बैनर बन चुका है। अब हाँ, अगर आप इसे हटाना चाहते हैं, वैसे लुक तो कूल है, बट अगर फिर भी आप इसे हटाना चाहते हैं तो आपको करना है एल एस एंड अपने फोल्डर में जाना है Termux के and L S and then बस आपको रिमूव डॉट एस एच ये जो स्क्रिप्ट है आपको bash then remove dot S H script, ये आपको स्क्रिप्ट रन करनी है और आपका ये बैनर हट जाएगा। बट मैं इसे रहने दूंगा क्योंकि ये मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। Termux टर्मिनल को क्लियर कर देते हैं। Termux के अंदर Zip और Unzip कैसे करते हैं फाइल्स को, Zip फाइल्स है उनको एक्सट्रैक्ट कैसे किया जाए, Unzip कैसे किया जाए, और जो zipped अनजिप्ड फाइल है मतलब जो फोल्डर्स हैं उनको Zip कैसे क्रिएट किया जाए। तो चलते हैं हम हमारे Termux एप्लीकेशन पे। तो वैसे सबसे पहले हम अपने पैकेजेस को अपडेट एंड अपग्रेड करेंगे। PKG update and PKG upgrade and enter. अब हमारे पैकेजेस अपडेट और अपग्रेड होते हैं। हम इसके लिए वेट, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। अगर आपने एक रेगुलर बेसिस पे इसे करते हैं तो ये ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। अब जैसे ये देखिए हमारा बस ये कुछ ही सेकंड्स लेगा और ये कंप्लीट हो जाएगा क्योंकि हम रेगुलर बेसिस पे इसे अपडेट अपग्रेड कर रहे हैं। देखिए हमारा update and upgrade process complete हो चुका है। तो हमें दो पैकेजेस इंस्टॉल करने हैं। तो हम सबसे पहले करेंगे package install zip enter, then same हमें करना है package install zip, sorry unzip and enter. Clear करते हैं हम हमारा टर्मिनल। अब एल एस करके हम चेक करते हैं। अब यहाँ पे हम कुछ फोल्डर्स बनाते हैं, हम दो फोल्डर्स बना देते हैं M K D I R command से, टेस्ट।
Like folder one and folder two. हमने दो फोल्डर्स बना दिए, हम एल एस करके चेक कर लेते हैं, हमारे दो फोल्डर्स बन चुके हैं। अब हमें इसे Zip करना है तो हमें सिंपली Zip लिखना है, देन फाइल का नाम, किस फाइल में हमें इसे Zip करना है, लाइक टेस्ट डॉट Zip. हमने टेस्ट डॉट Zip दे दिया। अब हमें फोल्डर जो या फाइल्स जो भी हमें Zip करनी है उनको यहाँ पे मेंशन कर देना है। हमने फोल्डर वन और फोल्डर टू मेंशन कर दिए एंड एंटर। अब हम एल एस करेंगे तो आप देख पा रहे हैं टेस्ट डॉट Zip नाम की फाइल बन चुकी है। अब हम एक बार इस ये हमारे फोल्डर वन और फोल्डर टू को रिमूव कर देते हैं। R M D I R folder one and folder two and enter L S. अब देखिए यहाँ पे हमारे पास सिर्फ टेस्ट डॉट Zip फाइल है। अब हमारे फोल्डर वन और फोल्डर टू इसमें Zip हुए थे, हम इसे Unzip करेंगे Unzip कमांड के यूज़ करके, unzip then test dot zip file and enter. अब हम एल एस करेंगे तो हमें यहाँ पे हमारे फोल्डर वन और फोल्डर टू मेंशन हो रहा है। अब देखिए इतना सिंपल है इनका यूजेस, आप डायरेक्ट आप Zip Unzip कर सकते हैं। आपकी फाइल क्वालिटी में अगर आप इमेजेस या वीडियोस को Zip कर रहे हैं तो आपकी क्वालिटी कहीं लूज नहीं होगी Unzip या Zip करते वक्त दोनों टाइम। तो गाइस इन दो पैकेजेस की हेल्प से आप अपने फाइल्स को Zip और Unzip कर सकते हैं। Termux पे कैसे हम रनिंग मैट्रिक्स इंस्टॉल कर सकते हैं और इसे प्ले कर सकते हैं ताकि हम एकदम हैकर वाली फील ला सकें। उसके लिए हमें Termux पे आना है। सबसे पहले हमें अपने पैकेज अपडेट और अपग्रेड करना है, अपडेट एंड पीकेजी अपग्रेड। ठीक है, तो हमारे यहाँ Termux में सारे पैकेजेस अपडेट अपग्रेड है पहले से ही, कम्प्लीटली है, कोई न्यू नहीं है, कोई अपग्रेडेबल नहीं है। बस हमें एक सीधा सा एक सिंपल कमांड करना है, pkg install c matrix। हमें सी मैट्रिक्स इंस्टॉल करना है। अब ये चेक कर रहा है कि है या नहीं। ये सी मैट्रिक्स आपके इंस्टॉल हो गया। अब हमें यहाँ पे क्लियर सिंपल सा हमें कमांड टाइप करना है C matrix, C matrix and enter. अब देखिए हमारे टर्मिनल पे रनिंग मैट्रिक्स आ रहा है ग्रीन टेक्स्ट में, एकदम कितना बढ़िया लग रहा है। और अगर आपको इसे स्टॉप करना है, आप देखिए ये वैसे आपके डेस्क स्क्रीन पे रहेगा, बट अगर आपको इसे स्टॉप करना है तो आपको control and then C press करना है, आपका ये स्टॉप हो जाएगा। वापस अगर आप इसे प्ले करना चाहते हैं, अपना सी मैट्रिक्स कमांड टाइप करें एंड एंटर, आपका ये रनिंग मैट्रिक्स शो हो जाएगा। दिखने में ये काफी कूल लगता है गाइस, है ना।
अब देखिए हम Termux पे जाएंगे। अब सबसे पहले हमें ये चेक करना है कि हमारे पास गिट इंस्टॉल है क्या, तो हम pkg install git and enter. हमारे पास गिट इंस्टॉल्ड है, तो अब हमें चलना है हमारे ब्राउज़र पे। अब यहाँ पे हमें लिखना है ToolX and enter. यहाँ जो सबसे पहला लिंक आ रहा है उस लिंक पे क्लिक करना है एंड then copy. वापस चलेंगे हम।